सो, दोस्तों CTET की फाइनल आंसर की यानी कि CTET का जो रिज़ल्ट है वो अनाउंसमेंट हो चुका है, रिज़ल्ट आ चुका है और बहुत सारे अभ्यर्थी, बहुत सारे लोग स्टूडेंट जिन्होंने CTET दिया होगा वो सारे लोग अपना रिज़ल्ट देख चुके होंगे अब तक। और जो लोग नहीं देखे हुए हैं, आज मैं उनको अभी मतलब इसके पहले भी मैंने एक वीडियो डाली थी, वहाँ पे भी मैंने लिंक दी थी और इस वीडियो के भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूँगी। कई सारे लोग आपको बोलते हैं कि लिंक ले लीजिए, लेकिन उसके बदले आपको जाना होता है उनके टेलीग्राम चैनल पे, उसके बाद वहाँ से आपको लिंक मिलती है। तो बिल्कुल भी परेशान मत होइए, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे लिंक मिल जाएगी। और इसके बाद मैं आपको दूसरा तरीका बता ही चुकी हूँ कि आप कहाँ से अपना रिजल्ट देख चुके हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि ये जो आपका CTET का एग्ज़ाम हुआ है, सभी लोग जैसा कि रिजल्ट देख ही चुके हैं। अब बहुत सारे लोगों को ये मन में सवाल उठा होगा कि हमें इसकी ओरिजिनल मार्कशीट कहाँ से मिलेगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हमें इसकी ओरिजिनल मार्कशीट कहाँ से मिलेगी, सबको कितने कॉमन नंबर मिले हुए हैं और CTET की जो अगली परीक्षा है वो है कब तक हो सकती है और इस बार के CTET के एग्ज़ाम में कितने सारे स्टूडेंट अपीयर्ड हुए थे, कितने सारे फेल हुए हैं, कितने लोग पास हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम फुल डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती हूँ कि जो CTET की ओरिजिनल मार्कशीट है ये आपको कहाँ से मिलेगी। देखिए बहुत सारे जो है स्टूडेंट परेशान हो रहे होंगे कि हमें CTET की ओरिजिनल मार्कशीट कहाँ से मिलेगी। इसके लिए आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। आपको जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है उसमें यही बोला गया है कि आपको ये मिलेगा डिजी लॉकर पे, ठीक है। बहुत सारे लोग इसके बारे में पहले से जानते होंगे, लेकिन कुछ लोगों के लिए ये नई चीज़ भी होगी कि ये डिजी लॉकर है क्या। तो मैं आपको बता दूं, डिजी लॉकर में आप अपनी कोई भी जो भी डॉक्यूमेंट है उसको सेव करके रख सकते हैं और यहाँ से आपको जो ये CTET का इसका ओरिजिनल मार्कशीट है वहाँ आपको मिल जाएगा। और आपको मैं एक चीज़ ये भी बोल दूँ कि कोई जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोग अफरा तफरी में सोचेंगे लाओ मैं जल्दी से डिजी लॉकर ऐप इंस्टॉल कर लेता हूँ, इंस्टॉल कर लेती हूँ, मैं जल्दी से इसमें रजिस्ट्रेशन कर देती हूँ और मुझे मेरी जो है मार्कशीट मिल जाएगी, तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हैं। अगर आपसे एक भी मिस्टेक हुई तो फिर समझ लीजिए दोबारा से आपको रजिस्ट्रेशन करने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, क्योंकि ये काम बहुत ज़्यादा बारीकी से करना है। जैसा कि आप सबको पता है, एक बार जीपी ऐप में भी यही सारी समस्या हुई थी, उसमें तो कोई बात नहीं थी, आप दोबारा किसी भी नंबर से अकाउंट बना करके टीचिंग कर सकते थे। लेकिन यहाँ पर लगेगा आपका CTET का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो सब कुछ लगने वाला है आपकी मार्कशीट लेने के लिए। तो आप जल्दबाजी मत करिएगा। जल्दबाजी में अगर आपने कुछ भी गड़बड़ कर दी तो आपको मार्कशीट लेने से मतलब कि आप रह जाएंगे, ऐसा नहीं आपको मिलेगा नहीं, लेकिन ये है कि आप कोई गलत काम जल्दबाजी में मत कर लीजिएगा। इसके लिए मैं वीडियो बना दूंगी कि आपको उस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद कैसे कैसे उसमें रजिस्ट्रेशन करना है, कहाँ पर जाके आपको आपकी CTET की जो है मार्कशीट मिलने वाली है। तो अब चलिए मैं आपको बता देती हूँ कि इस बार जो है CTET के एग्ज़ाम में ये देखिए यहाँ पे इसका जो है पब्लिक नोटिफिकेशन, पब्लिक नोटिस जारी कर दिया गया है। यहाँ पे आपको सीधे सीधे आप खुद ही देख सकते हैं कि जो पेपर वन है यानी कि आपका जो पेपर वन था एक से पाँच के लिए जो सारे लोगों ने पेपर दिया था, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सोलह लाख ग्यारह हज़ार चार सौ तेईस इतने ज़्यादा रजिस्ट्रेशन हुए थे। और जो भी कैंडिडेट्स बैठे थे यानी एग्ज़ाम देने के लिए लोग जो भी वहाँ पे गए थे वो थे बारह लाख सैंतालीस हज़ार दो सौ सत्रह। और क्वालिफाइड कैंडिडेट्स कैंडिडेट्स की अगर हम बात कर लेते हैं तो वो है लगभग चार लाख चौदह हज़ार सात सौ अट्ठानवे, जो कि बहुत कम है। आपको अच्छे से पता है कि आधे से भी ज़्यादा लोग इसमें फेल हुए हैं और बहुत कम ही लोग पास हुए हैं। और उसी तरीके से अगर हम पेपर टू की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर भी लगभग चौदह लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ इक्यावन फॉर्म पड़े हुए थे, ग्यारह लोगों ने एग्ज़ाम दिया था। और यहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा कम संख्या है पास करने वाले लोगों की, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे दो लाख उनतालीस हज़ार पाँच सौ एक लोग ही इसको क्वालिफाई कर पाए हैं। और जो ये आपका पब्लिक नोटिस जारी किया गया है, यहीं पर आपका देखिए ये भी लिखा हुआ है, ये सारी इसमें चीज़ें लिखी हुई हैं कि इतना इतना मतलब इन्होंने फुल यहाँ पे डिस्कशन दिया हुआ है कि इतने सारे लोग बैठे थे और कितने लोग पास हुए हैं, कितने ज़्यादा लोग फेल हुए हैं। और यहाँ पे आपका साफ साफ मेंशन किया हुआ है कि इसके लिए आपको सिक्सटी परसेंट ज़रूरी होता है पास करने के लिए, यानी जनरल के लिए होता है आपका नाइन्टी मार्क्स और ओबीसी के लिए होता है आपका ओबीसी और ये देखिए एससी एसटी कैटेगरी के लिए जो है आपका एटी टू यानी कि फिफ्टी फाइव परसेंट लगता है। ये आपका मिनिमम क्राइटेरिया है स्टेट क्वालिफाई करने के लिए। तो आप खुद ही समझ गए होंगे इस चीज़ से कि आपको कितने ज़्यादा स्टूडेंट इसमें इस बार फेल हुए हैं और कितने लोग पास हुए हैं। बहुत ही कम लोग इसमें पास हुए हैं। और अब मैं आपको ये बता देती हूँ कि CTET का जो नेक्स्ट यानी कि इसके बाद बहुत सारे लोग इंतज़ार कर रहे होंगे कि मुझसे मिस्टेक हो गई, इसके बाद जल्दी से CTET आएगा तो मैं उसको दे दूँ और मेरा CTET निकल जाए। तो अभी इसका कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। बहुत सारे लोग अगर आपको ये बोल रहे हैं कि मार्च में आएगा, अप्रैल में आएगा, तो आप अच्छे से जानते हैं कि एक बार अगर जनवरी में होता है तो उसके बाद आपका ये जुलाई में होता है, यानी कि आपका ये छमाही एग्ज़ाम होता है। हर छः महीने के बाद इसको जो है आ, कराया जाता है, हर छः महीने के बाद ही एग्ज़ाम होता है। तो हो जहाँ तक पॉसिबिलिटीज़ है कि ये जुलाई में ही होगा, उसके पहले तो ये होने से रहा। और आपको पता है स्टेट जूनियर भी आ चुका है और उसके बाद तो ये आपका जुलाई में ही होने वाला है। और उसी हिसाब से यूपी टेट की भी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया है कि यूपी टेट कब होगा। जब आपका हो सकता है कि CTET और इस बार और यूपी टेट और CTET हो सकता है साथ में भी हो जाए। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको अब ये बता देती हूँ कि आपको अपना CTET का रिजल्ट डाउनलोड कहाँ से करना है। हालांकि मैंने उस वीडियो में बताया था, पर मैं इसमें भी आपको एक बार बता देना चाहती हूँ कि आप अपना CTET का रिजल्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सो, result को डाउनलोड करने के लिए आपको सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर जाना है। यहाँ पे जो रिजल्ट वाला ऑप्शन है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ctet 2021, तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। वो आपको सबसे ऊपर ही दिख जाएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कहीं और नहीं जाना है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि result date यहाँ पे साफ साफ मेंशन कर दी गई है कि आज के डेट में आपका रिजल्ट आ चुका है। और फिर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, वहाँ पे काफ़ी सारे आपको ऑप्शन लिखे हुए होते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है डाउनलोड रिजल्ट, तो आपको कहीं और ना क्लिक करते हुए डाउनलोड रिजल्ट पे इसके सामने ब्लू कलर का क्लिक here लिखा हुआ है, सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप उस पेज पे रीडायरेक्ट हो जाओगे जहाँ से आपको अपना रिजल्ट डाउनलोड करना है। और उसके बाद वहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद रिजल्ट मिल जाएगा। ये थोड़ा सा अभी स्लो वर्क कर रहा है क्योंकि बहुत सारे लोग एक साथ जुटे हुए हैं, तो थोड़ा पेशेंस रखिए, थोड़ी देर बाद आपका रिजल्ट डेफिनेटली शो होने लगेगा।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि वहाँ आपको क्लिक करने के बाद ये आपको इस तरीके का दिखेगा कि इंटर योर रोल नंबर, आपको अपना रोल नंबर यहाँ पे डाल देना है और रोल नंबर डालने के बाद जब आप सबमिट कर देंगे तो सबमिट करने के बाद आपका रिजल्ट शो होने लगेगा। जिन लोगों ने प्राइमरी अकेले दिया होगा तो वहाँ पे उनका सिर्फ और सिर्फ ये वाला शो होगा और जिन लोगों ने जूनियर भी दिया होगा उनका ये भी शो होगा, यानी कि आपका ये दोनों रिजल्ट शो करने लगेगा। यहाँ से आप अपना रिजल्ट आराम से आसानी से देख सकते हैं। आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा। और लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बाकी मैंने आपको बताया कि आप सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पर जा कर के कैसे अपना रिजल्ट देख सकते हैं। और रही बात इस CTET के रिजल्ट को यानी ओरिजिनल रिजल्ट को डाउनलोड करने के लिए, तो मैंने आपको पहले भी बोला आप बिल्कुल भी जल्दबाजी मत कीजिए। पब्लिश नोटिस के हिसाब से जैसा कि यहाँ पे आपको ये मेंशन किया हुआ है कि will be available in the DigiLocker, यानी कि आपको जब ये डिजी लॉकर पे आ जाएगा तब मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करा दूंगी कि आपको डिजी लॉकर पे कैसे रजिस्टर होना है और कहाँ से कैसे आपको अपना CTET का ओरिजिनल जो है मार्कशीट आपको डाउनलोड करना है। और दूसरी चीज़, बहुत सारे लोग परेशान हो रहे थे बोनस अंक के लिए, तो मैं आपको ये बता दूं कि बोनस अंक सिर्फ और सिर्फ आपको प्लस वन मिला है, बिल्कुल डिक्लेयर्ड हो चुका है एकदम, इसमें कोई अब जो है दो राय नहीं बाकी है, आपको सिर्फ और सिर्फ एक बोनस अंक मिला है। बहुत सारे ऐसे फेक वीडियो आपने यूट्यूब पर देखे होंगे जहाँ पे आपको बोला जा रहा था कि आपको छः मिलेगा, सात मिलेगा, आठ मिलेगा, इतिहास में पहली बार आपको दस बोनस अंक एंड फलाना ढिमकाना। तो आपको अच्छे से पता है कि आपको ओनली प्लस वन यानी कि आपको एक बोनस मार्क्स मिले हैं। और इससे भी बहुत सारे जो भी आपके जो भी स्टूडेंट हैं उन लोगों का बहुत लोगों का भला हुआ है, क्योंकि कई लोग जो थे अटके हुए थे एटी नाइन पे, कई लोग अटके हुए थे एटी वन पे, तो प्लस वन मिल जाने की वजह से बहुत सारे लोग खुश हो गए हैं। और काफ़ी सारे लोगों का जूनियर भी क्वालिफाई हो गया है, जिससे कि अब वो जूनियर एस्टेट जो कि आपका आने वाला है उसमें बैठ सकते हैं। तो बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है, जिन लोगों का निकला है उनको मैं अपनी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेशन बोल देती हूँ। एंड रिजल्ट के लिए आप लोग बिल्कुल मत परेशान होगा, रिजल्ट जब भी आएगा मैं उसका वीडियो बना दूंगी। और एक चीज़ मैं आपको ये भी बोलना चाहती हूँ, अगर आप भी ऑनलाइन एग्ज़ाम या फिर रिजल्ट नोटिफिकेशन एडमिट कार्ड से रिलेटेड वीडियोस देखना पसंद करते हैं then please do subscribe to my channel. और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे सब्सक्राइब करे बिना जाइएगा नहीं। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, अपने बाकी सारे फ्रेंड्स में भी शेयर कर सकते हैं। जल्दी मैं आऊँगी एक न्यू वीडियो के साथ, जहाँ पर मैं आपको बताऊँगी कि आपको डिजी लॉकर पर कैसे रजिस्टर होना है, कैसे अपना मार्कशीट जो है डाउनलोड करनी है।